हेलो बच्चों, मैं सुनीता बैरवा, nav bharti परिवार में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे कक्षा 12 और कक्षा 12 का विषय पॉलिटिकल साइंस यानी कि राजनीति विज्ञान और राजनीति विज्ञान का पार्ट तीन जिसका नाम है विश्व रा, राजनीति में अमेरिका का वर्चस्व। बच्चों इसमें पार्ट वन यानी कि हम इसमें आधे चैप्टर के आधे पॉइंट्स हम उस पार्ट में पार्ट वन में कवर कर चुके हैं। अब इसके जो टॉपिक बच गए हैं वो हम पार्ट टू में कवर करेंगे। अमेरिका का ढांचागत वर्चस्व यानी कि अमेरिका का ढांचागत दबदबा या वर्चस्व। वर्चस्व का ढांचागत ताकत का अर्थ अर्थव्यवस्था से संबंधित है यानी कि उसकी जो ढांचागत वर्चस्व है वो किससे संबंधित है? अर्थव्यवस्था से संबंधित है। अमेरिका आर्थिक रूप से दुनिया में सबसे ताकतवर है और अमेरिका जो अमेरिका है आर्थिक रूप से यानी कि आर्थिक रूप से आर्थिक स्थिति अमेरिका की सबसे अच्छी है और आर्थिक रूप से वह सबसे ताकतवर है। वैश्विक अर्थव्यवस्था में अमेरिका का वर्चस्व है और पूरे विश्व में अमेरिका विश्व में विश्व की अर्थ अर्थव्यवस्था है उसमें अमेरिका का दबदबा है, उसका वर्चस्व है। वैश्विक अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में अमेरिका बहुत आगे निकल गया है। इस ढांचागत वर्चस्व का अर्थ समझे तो इसकी झलक हमें विश्वव्यापी सार्वजनिक वस्तुओं को मुहैया कराने की अमेरिकी भूमिका में मिलती है। यानी कि सार्वजनिक वस्तुओं को मुहैया यानी कि उपलब्ध करवाने में हमें किसकी भूमिका मिलती है? अमेरिका मिलती है। हम देखते हैं कि हर तीसरी जैसे हम कोई चीज़ खरीदने जाते हैं तो हमें हर तीसरी कंपनी की चीज़ किसकी मिलती है? अमेरिका की कंपनी की चीज़ें मिलती है। तो पूरे विश्व की अर्थव्यवस्था में अमेरिका का वर्चस्व है, अमेरिका दब, अमेरिका का दबदबा है और यानी कि उसकी तकनीकी वगैरह है जो है वो बहुत आगे बढ़ चुकी है, जिससे उसको देश को बहुत फायदा होता है और उसकी अर्थव्यवस्था मजबूत है। सार्वजनिक वस्तु क्या होती है? ऐसी चीज जिसका उपयोग कोई एक करे तो दूसरे को उपलब्ध दूसरे को उपलब्ध इसी वस्तु की मात्रा में कोई कमी ना आए, यानी कि एक एक व्यक्ति उसकी एक व्यक्ति उसका उपयोग कर ले और लेकिन वह दूसरी दूसरे के लिए कम ना पड़े। जैसे कि वायु और सड़क, जैसे वायु अगर एक इंसान सांस ले लेगा या एक इंसान को उपयोग कर लेगा तो ऐसा तो नहीं है कि वह दूसरे के लिए कम पड़ जाएगी। उसी तरीके से सड़क, अगर सड़क से कोई दो चार आदमी गुजर जाएंगे तो ऐसा तो नहीं कि पीछे वालों के लिए वो खत्म हो जाएगी या वो उपलब्ध ही नहीं रहेगी। तो इसका अर्थ ये है कि ढांचागत वर्चस्व मतलब अमेरिका का अर्थव्यवस्था में बहुत आ, बहुत ही शक्तिशाली वर्चस्व है। मतलब उसकी हर मतलब विश्व में उसकी जो जो वस्तुएं हैं उसका आयात निर्यात हमें हर जगह पे होता है, जिससे कि उसको बहुत फायदा होता है। वैश्विक सार्वजनिक वस्तु का एक और उदाहरण है इंटरनेट। और जैसे कि इंटरनेट है तो इंटरनेट को एक यूज करते हैं तो वो ये तो नहीं कि वो खत्म हो जाता है। हाँ, पैक तो खत्म हो सकता है, जैसे आपने कोई पैक डलवा रखा है तो, लेकिन उतना तो यूज कर ही रहे हैं ना उसको अपन, उसकी एक लिमिट के अनुसार यूज करें। ऐसा तो नहीं कि आज खत्म हो गया तो कल हमें मिलेगा ही नहीं वो।
तो उसे पूरा विश्व यूज़ करता है, लेकिन वो खत्म नहीं होता। इंटरनेट अमेरिकी सैन्य अनुसंधान परियोजना का परिणाम है। और जो इंटरनेट है वो किसका परिणाम है? सैन्य अनुसंधान परियोजना का ही परिणाम है, जो आज हम इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं। यह परियोजना 1950 में शुरू हुई थी। इंटरनेट उपग्रहों के वैश्विक तंत्र पर निर्भर है। अधिकांश उपग्रह अमेरिका के हैं और जो अधिकांश उपग्रह हैं वो किसके हैं? वो अमेरिका के ही हैं। विश्व की अर्थव्यवस्था में अमेरिका की 28 प्रतिशत की हिस्सेदारी है। और जो विश्व की, पूरे विश्व की जो अर्थव्यवस्था है ना, उसमें 28 परसेंट अट्ठाईस प्रतिशत हिस्सेदारी ओनली अमेरिका की ही है। विश्व की अर्थव्यवस्था में एक भी क्षेत्र ऐसा नहीं है जिसमें कोई अमेरिकी कंपनी अग्रणी तीन कंपनियों में से एक नहीं हो। और विश्व की अर्थव्यवस्था में ऐस, मतलब इस प्रकार की है कि अगर तीन कंपनियाँ में तीन कंपनियों से मतलब है ना तो उसमें एक तो अमेरिकी निकलेगी ही निकलेगी। इस प्रकार अमेरिका का जाल पूरे विश्व में फैला हुआ है। L S L O C sea lane of communication समुद्री व्यापार मार्ग। ये है बच्चों सी लेन कम्युनिकेशन इसमें भी मतलब है ना अमेरिका का जाल, क्योंकि अमेरिका शक्तिशाली देश है तो अमेरिका का जाल समुद्री व्यापार मार्ग में भी फैला हुआ है। वैश्विक अर्थव्यवस्था के संदर्भ में सार्वजनिक वस्तु का सबसे बढ़िया उदाहरण है, और ये सार्वजनिक वस्तुओं का सबसे बड़ा बड़ा उदाहरण है कौन सा? समुद्री व्यापार मार्ग। एस एल ओ सी का इस्तेमाल व्यापारिक जहाज़ करते हैं, और इसका इस्तेमाल कौन करते हैं? व्यापारिक जहाज़ करते हैं, यानी कि जो व्यापार करने वाले होते हैं एक दूसरे से दूसरे देश में आयात या जो वस्तु होती है, यानी कि जो व्यापार होता है वो जहाज़ करते हैं। मुक्त व्यापार इनके बिना संभव नहीं है और स्वतंत्र व्यापार इनके बिना संभव नहीं है। और जो समुद्री व्यापार मार्ग जो है या एस एल ओ सी जो है उसके बिना मतलब मुक्त व्यापार संभव ही नहीं है। दबदबे वाला देश अपनी नौसेना की ताकत से समुद्री व्यापार मार्गों पर आवाजाही के नियम तय करता है। और जो सबसे शक्तिशाली देश जो होता है ना, वही क्या करता है, अपने नौसेना यानी अपनी सैन्य मतलब जो नौसेना होती है उसकी उसकी ताकत के आधार पर समुद्री व्यापार मार्गों पर आवाजाही तय करता है। मतलब शक्तिशाली देश जो होता है ना, वही तय करता है कि कौन रास्तों से गुजर रहा है, कौन निकलेगा और कौन नहीं निकलेगा, और किस देश को यहाँ से आयात, कितना आयात कर सकता है, कितना निर्यात कर सकता है, तो वो कौन करेगा तय, वो सबसे जो ताकत या शक्तिशाली देश है वही तय करेगा। दूसरे विश्व युद्ध से पहले यह काम ब्रिटिश नौसेना करती थी, और दूसरे विश्व युद्ध से पहले ब्रिटेन, ब्रिटेन जो था, ब्रिटेन जो था, ब्रिटेन जो है वो शक्तिशाली देश था, तो वो तय करता था कि कौन आवाजाही व्यापार मार्ग से किस प्रकार आवाजाही तय होगी, उसके नियम किस प्रकार के होंगे। और अब उसके बाद में द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में क्या हुआ, अमेरिका सबसे शक्तिशाली देश बन गया, तो वह तय करता था। अमेरिकी नौसेना की उपस्थिति दुनिया के लगभग सभी महासागरों में, और अमेरिकी जो नौसेना है उसकी उपस्थिति लगभग दुनिया के यानी कि विश्व के सभी महासागरों में है।
ब्रेटन वुड प्रणाली, ये ब्रेटन वुड प्रणाली क्या है? दूसरे विश्व युद्ध के बाद बहुत से देशों की आर्थिक स्थिति बहुत ही खराब हो चुकी थी, यानी कि जो दूसरा विश्व युद्ध था उसके बाद में दूसरे विश्व युद्ध में क्या हुआ, बहुत हानियां हुई, एक दूसरे को जान माल की हानि हुई, तो क्या हुआ उससे मतलब बहुत देशों की स्थिति थी वो खराब हो चुकी थी। इनकी अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए प्रणाली लाई गई और इनकी इनकी अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए क्या लाई गई, ब्रेटन वुड प्रणाली लाई गई। ब्रेटन वुड सिस्टम के तहत अमेरिकी डॉलर को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा बना दिया गया और ब्रेटन वुड प्रणाली के अंतर्गत क्या किया, अमेरिकी डॉलर को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा बना दिया गया, यानी कि जो व्यापार होगा उसमें मतलब व्यापार में क्या हुआ, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा बन गई, बन गई है। अमेरिकी डॉलर जो है वो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा बन गई, यानी कि पूरे विश्व में कहीं पर भी है ना डॉलर से आयात निर्यात या व्यापार हो सकता है, तो उससे डॉलर का मूल्य बढ़ गया। ब्रेटन वुड प्रणाली लागू होने के बाद अमेरिकी अर्थव्यवस्था बहुत मजबूत हो गई और जब ब्रेटन वुड प्रणाली लागू लागू हो गई तो अमेरिकी अर्थव्यवस्था बहुत मजबूत हो गई, क्योंकि डॉलर का महत्व बढ़ गया, डॉलर का मूल्य बढ़ गया। और अमेरिकी ढांचागत ताकत का एक उदाहरण है एमबीए। और अमेरिकी ढांचागत ताकत का एक उदाहरण क्या है, एमबीए। एमबी का नाम, एमबीए का नाम हम सबने सुना होगा। एमबीए जो लोग करते हैं उनको बहुत ही मतलब समाज में एक अच्छी इज्जत सम्मान मिलता है, क्योंकि बहुत अच्छी डिग्री होती है। तो अमेरिका के लोग ये सिखाते हैं कि एमबीए यानी कि मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन कि बिजनेस किस प्रकार किया जाता है। सांस्कृतिक वर्चस्व, दुनिया भर में अमेरिका का सांस्कृतिक वर्चस्व है। अमेरिकी विचारधारा को पूरे विश्व में माना जाता है, यानी कि अमेरिकी विचारधारा जो है उसको पूरे विश्व में माना जाता है। हम माने या ना माने पर अमेरिकी विचारधारा हम से हम सभी प्रभावित है और अमेरिकी विचारधारा का जो प्रभाव है वो हम सब पर भी है। अमेरिकी संस्कृति बहुत लुभावनी है, यानी कि अट्रैक्टिव है, इसी के कारण यह ताकतवर है। हम अपनी हम अमेरिकी संस्कृति के इतने अभ्यस्त हो चुके हैं, अब ये हमें बिल्कुल सामान्य लगने लग, लगा है और हम इस प्रकार उसके आदी हो चुके हैं, उस संस्कृति के इस प्रकार हमें आदत लग चुकी है कि अब वह हमें सामान्य लगती है। उदाहरण है नीली जींस का महत्व बाधा है कि जिस प्रकार हमें ना मतलब ये अमेरिकी जो संस्कृति में ही था पहले नीली जींस पहनना, अभी हम लोग भी नीली जींस पहनते हैं, ये तो ये हमारे रहन सहन में आ गया है और लोगों के रहन सहन में बदलाव आया है। अमेरिकी जीवन शैली को आधुनिकता का प्रतीक माना जाता है और जैसे आजकल जीन्स वीन्स पहनना ये सब क्या आधुनिक शैली मतलब कि हमारा जो आधुनिकरण हो रहा है आधुनिकता का प्रतीक माना जाता है। पहले के ज़माने में क्या होता था, हम वही सिंपल सादा कपड़े पहनते थे, चटाई पे सोते थे, बैठ कर खाना खाते थे, लेकिन अब हमारी संस्कृति में क्या हुआ, हमारे रहन सहन में बदलाव आया। हम डाइनिंग टेबल पे खाना खाना पसंद करते हैं, जीन्स टॉप पहनना पसंद करते हैं और इस तरीके की चीज़ें पसंद करते हैं। तो ये हमारे बदलाव हैं। हमने क्या किया है, हमने अमेरिकी संस्कृति को धीरे धीरे अपना लिया है और अब हमें ये बिल्कुल नॉर्मल लगती है, सामान्य लगती है, क्योंकि हम इसके आदी हो चुके हैं और ये अब हमारे हम इसके अभ्यस्त हो चुके हैं, अब हमारे ये व्यवहार में आ चुकी है।
अमेरिकी शक्ति की राह में अवरोध, यानी कि अमेरिकी शक्ति की राह में रुकावट और रोक क्या है? पहला अवरोध है अमेरिकी संस्थागत बुनावट की। अमेरिका में कुछ मतलब इस तरीके की संस्थाएं उनका उनकी बुनावट है कि वह उसमें अमेरिकी शक्ति पर अवरोध डालती है, रोक डालती है। शक्ति का बंटवारा तीन अंगों में है। और क्या हुआ कि इसमें भी जैसे हमारे देश में होता है, भारत देश में जो शक्ति है उसका तीन प्रकार पर बंटवारा हो चुका है, कार्यपालिका, व्यवस्थापिका और न्यायपालिका। उसी प्रकार अमेरिका में भी इसका शक्ति का बंटवारा तीन अंगों में है। कार्यपालिका सैन्य शक्ति पर रोक लगा, लगाती है और जो कार्यपालिका है वो क्या करती है, सैन्य शक्ति यानी कि सैनिक शक्ति पर रोक लगाती है। अमेरिका को उन्मुक्त, और दूसरा अवरोध क्या है, अमेरिका के लोगों की उन, उन्मुक्त प्रकृति, मतलब वहाँ की जो जनता है वो बिल्कुल उन्मुक्त, ओपन माइंडेड है, बिल्कुल ये वो युद्ध वुद्ध करना नहीं चाहती, वो अपना मतलब अपना काम करना चाहती है और अच्छे प्रकार से रहना चाहती है, अपना बिजनेस करना चाहती है, कमाई करना चाहती है, पैसे कमाना चाहती है, लेकिन वो युद्ध वुद्ध में टाइम वेस्ट नहीं करना चाहती। तो अमेरिका के लोगों की उन्मुक्त प्रकृति है। नाटो, तीसरा अवरोध नाटो। नाटो के बारे में हम बच्चों विस्तार से भी पढ़ेंगे। नाटो एक ऐसा संगठन है जो अमेरिका की ताकत पर लगाम लगा सकता है, और नाटो किस प्रकार का संगठन है जो क्या करता है, अवरोध लगा देता है, यानी कि रोक लगा देता है अमेरिका की शक्ति पर। तो ये हो गए तीन अवरोध, पहला, दूसरा और तीसरा। नाटो नाटो गठबंधन का इस प्रकार का ध्वज यानी कि झंडा है। उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन, और नाटो का पूरा नाम क्या है, उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन यानी कि नाटो एक सैन्य गठबंधन है। और ये एक सैनिक गठबंधन है, सैन्य गठबंधन है जिसकी स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को हुई, यानी कि चार अप्रैल नाइन, चार अप्रैल, फोर अप्रैल नाइनटीन फोर्टी नाइन को हुई। इसका मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। संगठन ने सामूहिक सुरक्षा की व्यवस्था बनाई है इसमें, जिसके तहत सदस्य राज्य बाहरी हमले की स्थिति में सहयोग करने के लिए सहमत होंगे। भारत अमेरिकी संबंधों को लेकर तीन संभावित रणनीति, और हमारे जो भारत और अमेरिका के जो संबंध है उनको लेकर तीन संभावित रणनीति है, मतलब तीन प्रकार के लोग हैं, वो तीन तरीके से अपनी सोच रख सकते हैं कि लोगों का काम तो कहना है और क्या क्या हमें करना चाहिए, तो किस किस प्रकार की रणनीति है, किस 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 प्रकार के लोग हैं, किस किस प्रकार की सोच रखते हैं। तो देखते हैं पहली रणनीति, भारत को अमेरिका से दूरी बना, बनानी, दूरी बना लेनी चाहिए। यानी कि मतलब एक प्रकार के लोग बोलते हैं कि भाई अमेरिका तो बहुत ही खतरनाक देश है, हमें क्या करना चाहिए, हमें अमेरिका से तुरंत दूरी बना लेनी चाहिए, क्योंकि हो सकता है वो अमेरिका वो ताकतवर शक्ति हम पर आक्रमण करने तो आक्रमण कर दे, हमें बहुत हानि हो जाए। तो जो पहले प्रकार के लोग हैं वो क्या कहते हैं कि अमेरिका बहुत शक्तिशाली है, हमें इसे दूरी बना लेनी चाहिए। यह अमेरिका सैन्य शक्ति से डरते हैं इसलिए दूरी बनाने की कहते हैं। और ये ये जो इस प्रकार के लोग हैं जो कहते हैं कि दूरी बनाने ली चाहिए, वो क्या करते हैं, वो अमेरिका की सैनिक शक्ति से डरते हैं और क्या करते हैं, इसलिए वो कहते हैं कि दूरी बना लेनी चाहिए। दूसरी रणनीति दूसरी रणनीति, दूसरे प्रकार के लोग क्या कहते हैं कि भारत को अमेरिका के साथ रहकर उसके वर्चस्व का फ़ायदा उठाना चाहिए। और जो दूसरे प्रकार के लोग हैं वो क्या कहते हैं, एक प्रकार के तो कहते हैं डरते हैं बिल्कुल शक्ति से, तो कहते हैं कि दूरी बना लो। दूसरे प्रकार के क्या कहते हैं कि भारत को अमेरिका के साथ में रहकर इसके दबदबे का, यानी कि इसके वर्चस्व का, इसकी शक्ति का फ़ायदा उठाना चाहिए, यानी इसके साथ में रहो, इससे दोस्ती करके रखो और जब हमें ज़रूरत पड़े इससे मदद मांग लो, तो दोस्त की तो मदद ज़रूर करेगा। तो दूसरे प्रकार के लोग क्या कहते हैं, दूसरी रणनीति क्या कहती है कि वर्चस्व का फ़ायदा उठाना चाहिए। दोनों देशों को अपने हितों को ध्यान में रखते हुए साथ रहना चाहिए और दोनों देशों को अपने हितों को, यानी कि अपने अपने हितों को साधते हुए क्या करना, अपने हितों को ध्यान में रखते हुए क्या करना चाहिए, साथ में रहना चाहिए, यानी कि लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए। तीसरे प्रकार की रणनीति क्या कौन सी है और तीसरे प्रकार के लोग क्या कहते हैं, भारत को विकासशील देशों का गठबंधन बना लेना चाहिए। और तीसरी रणनीति क्या कहती है कि भारत को जो विकासशील देश है, जो छोटे देश हैं, जो विकास कर रहे हैं ना अभी, उनका गठबंधन बना लेना चाहिए। कुछ सालों में गठबंधन ताकतवर हो जाएगा तो अमेरिकी वर्चस्व का प्रतिकार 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 कर सकेगा। और मतलब तीसरी रणनीति कहती है कि है ना, क्या करना चाहिए कि इसका गठबंधन बना लेना चाहिए लोगों मतलब देशों का, और कुछ देर, कुछ समय बाद में क्या होगा, कुछ सालों बाद में वो गठबंधन बड़ा हो जाएगा और वह मतलब अमेरिकी वर्चस्व का सामना कर सकेंगे, यानी उसके दबदबे का सामना कर सकेंगे, क्योंकि बहुत सारे विकासशील देश मिल जाएँगे तो गठबंधन हो जाएगा तो एक शक्ति बन जाएँगे। तो बहुत सालों बाद में क्या होगा, अमेरिका, अमेरिकी दबदबे या वर्चस्व का फायदा या उसका सामना कर पाएँगे। तो ये थी हमारी पहली रणनीति। दूसरी और तीसरी रणनीति। पहले में क्या था कि हटा लो, दूर डर जाओ उनसे, कि उनसे दूरी बना लो। तीसरी में उनका फायदा उठाओ। और चौथे में क्या हुआ, मतलब बहुत सारे विकासशील देश मिलकर ही क्या बनाओ, एक शक्ति बना लो जो कि अमेरिकी वर्चस्व का सामना कर सके। वर्चस्व से वर्चस्व से निपटने के तरीके, यानी कि वर्चस्व उसके अमेरिका के दबदबे हैं, जब दबदबा जो है उसे निपटने के क्या क्या तरीके हो सकते हैं, किस प्रकार हम अमेरिकी वर्चस्व के, अमेरिकी जो दबदबा है उससे अपने आप को बचा सकते हैं या उसका सामना कर सकते हैं, किस प्रकार उससे निपट सकते हैं। भारत, चीन, रूस जैसे देश एक साथ हो जाए तो क्या कर सकते हैं कि भारत भारत भी विकासशील देश है, शक्तिशाली, और चीन बहुत शक्तिशाली देश है, रूस भी शक्तिशाली देश है, तो अगर ये तीनों एक साथ हो जाए तो उस अमेरिका का सामना किया जा सकता है। लेकिन ये मित्र नहीं हो सकते, क्योंकि चीन और भारत के तो विवाद चलते रहते हैं, तो ये दोनों तो दुश्मन है। तीसरा है रूस और भारत, तो भारत और रूस के तो अच्छे संबंध है, लेकिन जब ये दोनों दोस्त है तो ये तीसरा जो है चीन, वो इन दोनों दोस्तों से दोस्ती क्यों करेगा? कोई देश अपने को अमेरिकी नजरों से छिपा ले। और तीसरा ये हो सकता है कि कोई देश क्या करे, अपने आप को अमेरिकी नजरों से छुपा ले। तो जो भारत देश है, जो भारत एक विकासशील अर्थव्यवस्था है, ये नेपाल और भूटान जैसी कोई छोटा देश तो है नहीं जो अपनी अर्थव्यवस्था को छुपा ले, तो उभरती हुई अर्थव्यवस्था है, तो ये भी संभव नहीं है कि वह उसको छुपा ले।
बैंड वैगन की नीति अपनाकर, बैंड वैगन की नीति क्या होती है कि जैसे मतलब कोई भी शक्तिशाली राष्ट्र है ना, उसको अपना मित्र बना लो और उससे अपना फ़ायदा उठाओ, यानी कि उसको अपना मित्र बना लो, जो भी आए, जो भी शक्तिशाली, जैसे आज अमेरिका बड़ी महाशक्ति है और अगर रूस उसका साथ मतलब अमेरिका का साथ ले लो, उससे उसके दोस्त बन जाओ, और अगर रूस जो रशिया है वो अगर बाद में शक्तिशाली देश बन जाता है, शक्ति अपनी बहुत बड़ी महाशक्ति बन जाता है, तो उसका फायदा उसकी उसके साथ उसके उससे मित्रता कर लो, उसके दोस्त बन जाओ। तो बैंडवैगन की नीति कहती है कि जो जो शक्तिशाली राष्ट्र है उनसे मित्रता बना के रखो, अपना अपने हित साधने के लिए उनसे दोस्ती बना के रखो, जो भी शक्ति आती है उससे दोस्ती बना लो। एनजीओ, सामाजिक आंदोलन, मीडिया, बुद्धिजीवी, लेखक, कलाकार सभी मिलकर अमेरिकी वर्चस्व का प्रतिरोध करें। और अगर एनजीओ जो भी है, सामाजिक आंदोलन, सामाजिक जो है आंदोलन है, मीडिया, बुद्धिजीवी, लेखक, कलाकार, ये सब है ना अमेरिकी वर्चस्व यानी अमेरिकी अमेरिकी दबदबे का प्रतिरोध करे, यानी कि उसका विरोध करे, तो उसके उसके उससे उसके दबदबे से निपटा जा सकता सकता है। तो ऐसा भी संभव नहीं है। बच्चों, इस पार्ट में हमने पढ़ा विश्व विश्व राजनीति में अमेरिका का किस प्रकार दबदबा है। अगली क्लास में अगले वीडियो में मिलते हैं अगले चैप्टर के साथ। और यहीं पे हमारा ये तीसरा चैप्टर जो जो तीसरा पार्ट है, तीसरा अध्याय है, वो खत्म होता है।